नमस्कार फ्रेंट्सुम है आपका आपके ही अपने चले में इसका नाम है फारमसि И्वाखने डिशनरी। आज हम जिस वर्ड के बारे में बात करें वाले हैं यह वर्ड है लैक्जेटिव। लैक्जेटिव क्या होता है? वैसे लैक्जेटिव को समझगे से पहले constipation को भी समझना हमाशक होगा कभी-कभी अक्सर या किसी केस में अक्सर भी यह देखने को मिला है कि उनको जो evacuation of stool है borrel है वो proper नहीं होता वो stool को proper evacuate नहीं कर सकते जिनकी वज़ा से हम उनके पेट में एक अजीब सा मरोड या दर्द होता है और इसको साधा नमासा में कब्ज कहते हैं तो इस रुके वे stool को borrel से बाहर eliminate करने के लिए evacuate करने के लिए जिस agent जिस medicine या जिस drug का हम use करते हैं इसे हम कहते हैं lexative most of the case lexative आपके stool के hardness को कम करके उसे soft बनाने का काम करते हैं ताकि इनका जो evacuation है इनको जो बाहर निकालने का प्रोसेस है यह आसानी से facilitate हो सके इनके कई तारे mechanism of action है काम करने के कुछ इस तरीके से हम समझ सकते हैं यह एक bulk lexative होते हैं जो की आपके stool के पीछे एक pressure लगाने का काम करते हैं जो आसपास के जो fluid हैं इनको absorb करेंगे अपने size में swell करेंगे और उसको propel गरने का काम करेंगे दूसरा होता है stool softner जो की उस hard stool को soft करने का काम करते हैं water को retain रखने का काम करते हैं तो इस तरीके से इनका जो evacuation का process है वो smoothly तरीके से हो जाता है तो इन सारे drug को इन सारे तरीकों को एक साथ combined groups हम कहते हैं lexative आखरी में इसको revise करिए lexative ऐसे substance हैं जो कि आपको आपके constipation से relief देने का काम करते हैं और आपके stool की evacuation है इसमें आपको मदद करने facilitate करने का काम करते हैं So friend, that's all for today Thank you very much for watching this video Namaskar